तो भाई लोग Karachi Kings versus Multan Sultans के बीच में जो पीएसएल 2024 का मैच नंबर 19 है ना, इस मैच में कौन से प्लेयर को अपनी ड्रीम इलेवन की टीम में कैप्टन करना, किसको करना वाइस कैप्टन, 22 प्लेयर में से कौन से 11 प्लेयर के साथ अपनी टीम बनानी जिससे हम ग्रैंड लीग ड्रीम इलेवन की उड़ा सके। अब बोलोगे इतना आसान नहीं है, मैं भी बोलता हूँ आसान नहीं, बहुत मुश्किल है, लेकिन जैसा आपने थंबनेल में देखा होगा मैं ग्रैंड लीग क्यों जीत जाता हूँ, आप भी जीत सकते हैं। बस आपको करना क्या है, वीडियो पूरी देखनी है, क्योंकि मैं बताऊंगा कौन आपको सबसे ज्यादा पॉइंट्स देगा, कौन सबसे कम पॉइंट्स देगा। यकीन मानिए अगर आप मेरी पहली बार वीडियो देख रहे हैं ना, वीडियो देखने के बाद जब मैच होगा ना, आप बोलोगे यार भाई ने जो चीजें बोली थी वही चीजें हुई। तो एक बार सिर्फ मुझे आजमाने के लिए आपको पूरी वीडियो देखनी है। पूरी वीडियो देखने के बाद मैं आपको एक टिप्स दूंगा, उस टिप्स को अगर आपने फॉलो किया तो एक कारनामा होगा। कारनामा कुछ यूं होगा, हम में आप में से कोई एक आता ग्रैंड लीग जीतेगा, बाहर का बंदा नहीं जीतेगा। ये मेरा वादा है आपसे। बस करना क्या है, ध्यान से पूरी वीडियो देखनी है और जो मैं टिप्स बताऊंगा उसको अच्छे से फॉलो करना। तो चलो बड़ी बड़ी बातें बहुत कर ली, अब करते हैं काम की बातें। सबसे पहले हम बात करते हैं दोनों टीमों की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन क्या होगी। कराची किंग्स की बात करें तो मुझे लगता है अनवर अली की जगह पे मीर हमजा की वापसी होने वाली है, बस यही एक चेंज होने वाला है। वहीं बात करें मुल्तान सुल्तान्स की, तो मुझे लगता है इनके खेमे में दो तीन चेंज हो सकता है। डेविड मलान आ सकते हैं, डेविड बिली की भी वापसी हो सकती है और अब्बास अफरीदी की भी वापसी हो सकती है मुल्तान सुल्तान्स के खेमे में। बाकी थोड़ा सा डाउटफुल भी है कि कितनों की वापसी होती कितनों की नहीं होती, आप इसकी टेंशन मत लो। मैच स्टार्ट होने के दो से तीन घंटे पहले दोनों टीमों के जो फाइनल प्लेइंग इलेवन है ना, वो आपको मेरे Telegram पे मिल जाएगी। आप बोलोगे बस प्लेइंग इलेवन, तो भाई साहब प्लेइंग इलेवन नहीं, आपको इस मैच की ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम भी मिलेगी मेरे Telegram पे, वो भी एक नहीं दो नहीं तीन तीन। तो अभी डिस्क्रिप्शन में जाओ, वहां पे लिंक मिलेगा, जो कमेंट बॉक्स में सबसे पहला कमेंट है वहां पे भी लिंक मिल जाएगी। अब सब इन फैंटेसी के नाम से भाई का Telegram है। अगर आपको सभी मैचों की मैच स्टार्ट होने के आधे घंटे पहले दो से तीन ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम चाहिए तो मेरा Telegram जरूर ज्वाइन करें। आप सबको पता है ना, ये जो मैच है National Stadium Karachi पे खेला जाएगा। इस मैदान पे इससे पहले सिक्सटी साठ मैच खेले गए टी ट्वेंटी डोमेस्टिक के, जिसमें से ट्वेंटी थ्री मैच में क्या हुआ टारगेट डिफेंड, थर्टी सेवन मैच में क्या हुआ टारगेट चेज। आपको लगता है यहाँ पे चेज ज्यादा होता है, क्यों होता है? क्योंकि पहली इनिंग में बल्लेबाजी करना थोड़ा सा मुश्किल होता है, सेकंड इनिंग में बल्लेबाजी करना ज्यादा आसान हो जाता है पहले इनिंग के मुकाबले। क्यों? क्योंकि सेकंड इनिंग में ड्यू आ जाती है तो बॉल स्किड करके बैट पे काफी ज्यादा अच्छे से आता है। एवरेज स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का वन एट्टी फोर, एक सौ चौरासी, हाई स्कोरिंग मैदान है। जब हाई स्कोरिंग मैदान है तो बल्लेबाजों को थोड़ा ज्यादा रखना होता है, गेंदबाजों को सोच समझ के रखना होता है, किसको रखना है टीम में किसको नहीं रखना। मैं आगे एक एक चीज क्लियर करूंगा। इस मैदान का जो हाईएस्ट स्कोर है दो सौ अड़तीस रन, जो कि इस्लामाबाद यूनाइटेड के नाम पर है। लोएस्ट स्कोर है एक सौ एक ऑल आउट, जो कि मुल्तान सुल्तान के नाम पर है। अगर हम यहाँ के मैदान पे हाईएस्ट टोटल चेज की बात करें तो दो सौ छह रन, जिसे मुल्तान सुल्तान ने लाहौर कलंदर के सामने दो हज़ार में किया था। लोवेस्ट टोटल डिफेंड की बात करते हैं एक रन, इसे भी मुल्तान सुल्तान ने पेशावर जालमी के सामने 2020 में किया था। स्कोरिंग पैटर्न की बात करें तो 150 के नीचे फर्स्ट इनिंग में 12 बार स्कोर बन चुका है, 150 से 169 के बीच में 15 बार स्कोर बन चुका है, 170 से 189 के बीच में 14 बार स्कोर बन चुका है, 190 या इससे ज्यादा फर्स्ट इनिंग में 19 बार स्कोर बन चुका है। तो स्कोरिंग पैटर्न देखने के बाद ये लग रहा है कि यहाँ पे हाई स्कोरिंग मैच ज्यादा होते हैं, थोड़ा मीडियम स्कोरिंग भी होते हैं, कभी कभी लो स्कोरिंग भी हो जाते हैं। तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि यहाँ का जो सरफेस है ना वो तो भैया बिल्कुल फ्लैट है, बैटिंग के लिए बढ़िया है, लेकिन शुरू के दो तीन ओवर ना जो तेज गेंदबाज होते हैं जो उनकी बॉल होती है वो हवा में हरकत करती है, स्विंग करती है, बस दो तीन या चार ओवर। लेकिन जैसे ही बॉल की शाइनिंग खत्म होती है, जो बॉल होता है बैट पे काफी ज्यादा अच्छे से आता है। बाउंड्री लेंथ की बात करें तो 54 मीटर से 70 मीटर की मतलब छोटी सी बाउंड्री लेंथ है, चौके छक्के ज्यादा लगते हैं। तो शुरू में जो टीम पहले विकेट गिरा देती है बाद में संभाल नहीं पाती, वो जो मैच होता है लो स्कोरिंग हो जाता है। लेकिन बहुत सी टीम शुरू में विकेट तो गिरा देती है, बाद में जब पिच बैटिंग के लिए बढ़िया होता है तब संभाल लेती है, तो जो मैच होता है मीडियम स्कोरिंग होता है। लेकिन जो टीम शुरू में ही संभाल लिया, विकेट ना फेंका, बाद में तो यहाँ पे रन बनते ही हैं, तो मैच अक्सर यहाँ पे हाई स्कोरिंग हो जाते हैं। तो भैया आज का भी जो मैच है ना, मुझे लगता है हाई स्कोरिंग होगा। जब हाई स्कोरिंग होगा तो कौन से प्लेयर बढ़िया रहेंगे, कौन से नहीं रहेंगे, चलो एक एक करके जानते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे शान मसूद भाई साहब की। तो आखिरी के दस मैच में एक सौ चौवन रन बनाए शान मसूद ने, एक हाफ सेंचुरी, मतलब जो इनकी करंट परफॉर्मेंस है बहुत ही ज्यादा बेकार है। एक मैच मुल्तान सुल्तान के सामने खेला था, जो पिछला मैच तीस रन बनाए थे तैंतीस बॉलों में, तो मतलब मुल्तान सुल्तान के भी सामने कुछ खास नहीं है इनकी परफॉर्मेंस। सोलह मैच खेला कराची के मैदान पे पांच सौ अट्ठाईस रन बनाए हैं, एक दो हाफ सेंचुरी लगाई थी, मतलब इस मैदान पे परफॉर्मेंस ठीक ठाक है, लेकिन बहुत ज्यादा अच्छी है ऐसा भी नहीं कहेंगे। ओसामा मीर के सामने थोड़ा सा फंसते जरूर है। मुझे लगता है जो शान मसूद है ना, भले ही सोलो मोशन में पैंतीस चालीस बॉल में चालीस पैंतालीस पचास की बॉल के रन बनाए, मतलब रन बॉल खेले, लेकिन रन बनाएंगे, बहुत अच्छा पॉइंट्स नहीं लेकिन ठीक ठाक पॉइंट्स देंगे, इसलिए शान मसूद को आज के मैच में हमें अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। वहीं दोस्तों अगर हम यहाँ पर टीम सेफर्ड की बात करें, आखिरी के दस मैच में एक सौ नब्बे रन बनाए एक हाफ सेंचुरी के साथ, तो जो इनकी भी फॉर्म है बहुत ज्यादा अच्छी नहीं है। कराची के मैदान पे दो मैच खेला उनतीस रन बनाए, तो मतलब इस मैदान पे भी कुछ खास परफॉर्मेंस टीम सेफर्ड ने नहीं करी। और मुझे लगता है आज की भी मैच में जो टीम सेफर्ड है ना, दो चार दस पंद्रह बना के निपट जाएंगे, बहुत अच्छी परफॉर्मेंस ना कर पाएंगे। तो I think team Seifert को भी हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह नहीं देनी चाहिए, इनको कर देना चाहिए बाहर। बात करें अगर हम यहाँ पे जेम्स विंस की, तो आखिरी के दस मैच में दो सौ इक्यानबे रन बनाए, सिर्फ दो हाफ सेंचुरी लगाए थे। इनकी भी जो फॉर्म है ठीक ठाक है, लेकिन बहुत जबरदस्त है ऐसा भी नहीं है। एक सौ इकहत्तर रन बना चुके मुल्तान सुल्तान के सामने, मतलब मुल्तान सुल्तान के सामने जेम्स विंस थोड़ा स्ट्रगल करते हैं। बाकी कराची के मैदान पे बारह मैच खेला, तीन सौ अठहत्तर रन बनाए, सिर्फ एक हाफ सेंचुरी लगा पाए, तो मतलब कराची के मैदान पे जेम्स विंस की जो फॉर्म है उतनी ज्यादा अच्छी नहीं रहती। David Willey, Usama Mir and Abbas Afridi के सामने बल्लेबाजी करते हुए थोड़ा सा फंसते भी है जेम्स विंस, लेकिन मुझे लगता है जो जेम्स विंस होंगे आज के मैच में बड़ी पारी खेल सकते हैं, सत्तर अस्सी नब्बे रनों वाली। अगर सत्तर अस्सी नब्बे की पारी खेलेंगे तो बहुत अच्छा हमें पॉइंट्स देने वाले। जब बहुत अच्छा पॉइंट्स देंगे तो क्या करना चाहिए, इनको टीम में जगह देनी चाहिए। टीम में जगह देने के साथ साथ जेम्स विंस को कैप्टन या वाइस कैप्टन भी करना चाहिए आज के इस मैच में। वहीं दोस्तों अगर हम यहाँ पे बात करें शोएब मलिक की, तो आखिरी के दस मैच में दो सौ चालीस रन बनाए, पांच विकेट भी निकाला, तो कहीं ना कहीं जो शोएब मलिक है ठीक ठाक ऑलराउंडर परफॉर्मेंस करके दे रहे हैं। बाकी मुल्तान के सामने चार सौ पैंतालीस रन बना चुके हैं, दो विकेट लिया तो मुल्तान के सामने बढ़िया बल्लेबाजी पहले भी कर चुके हैं शोएब मलिक। Karachi के मैदान पे 30 मैच खेला, 604 रन बनाए, चार विकेट निकाले, तो इस मैदान पे खेलने का बहुत ज्यादा एक्सपीरियंस है और ठीक ठाक परफॉर्मेंस भी करते हैं, बहुत अच्छी नहीं लेकिन फिर भी ठीक ठाक है। ओसामा मीर, अब्बास अफरीदी एंड शहनवाज दहानी के सामने थोड़ा सा शोएब मलिक फंसते भी हैं, लेकिन मुझे लगता है आज के मैच में ना ये आपको वापस से ऑलराउंडर परफॉर्मेंस देंगे। कौन? शोएब मलिक। चालीस से साठ के बीच में रन बनाएंगे और एक आता दो विकेट भी लेके जाएंगे। अगर चालीस से साठ के बीच में रन बनाते तो बल्ले से एक दो विकेट लेके जाते तो गेंद से दोनों जगह से बढ़िया पॉइंट्स देने वाले, इसलिए शोएब मलिक को भी ना हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। जगह देने के साथ साथ इनको भी कैप्टन या वाइस कैप्टन करना चाहिए आज के इस मैच में। बाकी अगर मैं यहाँ पे कायरन पोलार्ड की बात करें तो आखिरी के दस मैच में तीन सौ चार रन बनाए, एक विकेट निकाला, पांचवें नंबर पे हमेशा फिनिश करने आते, तीस पैंतीस चालीस की पारी हमेशा खेल के जाते। कौन? कायरन पोलार्ड। एक सौ अट्ठारह बना चुके हैं मुल्तान सुल्तान के सामने, जो कि बहुत ज्यादा अच्छा नहीं है। छह मैच खेला Karachi के मैदान पे एक सौ इकसठ रन बनाए, जो इनका होता है बीस पच्चीस तीस की पारी, क्योंकि आखिरी में बल्लेबाजी करने आते हैं, गेंदबाजी थोड़ा सा कम करते हैं, इसलिए इनके खाते में कभी कभी एक दो तीन विकेट दिख जाते हैं। Chris Jordan, David Willey and Iftikhar Ahmed के सामने थोड़ा सा बल्लेबाजी करते हुए फंसते हैं, लेकिन मुझे लगता है आज के मैच में जो कायरन पोलार्ड होंगे ना, फिर से वही पंद्रह बीस बॉल में तीस पैंतीस चालीस की पारी खेल के जाएंगे। अगर तीस पैंतीस चालीस की पारी खेलते हैं, हो सकता है आपको ये ठीक ठाक पॉइंट दे, हो सकता है क्या देंगे। तो कायरन पोलार्ड को भी हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। बाकी अगर हम यहाँ पे मोहम्मद नवाज की बात करें तो आखिरी के दस मैच में एक सौ तैंतालीस, एक सौ तिरालीस रन बनाए, नौ विकेट निकाला, यानी जो इफ यानी जो मोहम्मद नवाज की फॉर्म है ना वो बहुत ज्यादा अच्छी नहीं चल रही, फ्लॉप नजर आ रहे हैं। मुल्तान के सामने एक सौ बीस रन बना चुके, नौ विकेट ले दिया है, तो मुल्तान के भी सामने नवाज के जो आंकड़े हैं वो थोड़ा सा हल्के हैं। Karachi के मैदान पर बत्तीस, बत्तीस मैच के बाद दो सौ चौरानवे रन बनाए, उनतीस विकेट निकाले, मतलब इस मैदान पे कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है किसकी, मोहम्मद नवाज की। अब्बास अफरीदी, ओसामा मीर एंड शहनवाज दहानी के सामने बल्लेबाजी करते हुए थोड़ा सा फंसते भी है मुझे लगता है, या आज के मैच में ना फिर से ना तो बल्ले से कुछ कर पाएंगे ना तो गेंदबाजी करते हुए, हो सकता है एक आधा विकेट मिले, लेकिन थोड़ा सा महंगे साबित होंगे, तो इनको अपनी टीम में जगह मत दो क्योंकि ये ज़्यादा अच्छा पॉइंट्स आप, आपको नहीं देंगे। वहीं बात करें इरफान खान नियाजी की, तो इन्होंने आखिरी के दस मैच में एक सौ इकतीस बनाए आखिरी के दस मैच में। पांचवें छठवें सातवें नंबर पे बल्लेबाजी करते हैं तो मतलब ज़्यादा कुछ है नहीं। दो मैच खेला मुल्तान के सामने, दोनों मैच में खाता पता नहीं खुला, बल्ले एक में शायद बल्लेबाजी नहीं आई थी, एक में खाता भी ना खुला। और बात करें छह मैच खेला है Karachi के मैदान पे ओनली नाइनटी नाइन, निन्यानवे रन बनाए, क्योंकि बहुत नीचे बल्लेबाजी करते हैं। अब्बास अफरीदी के सामने बल्लेबाजी करते हुए थोड़ा सा फंसते हैं, मुझे लगता है इरफान खान नियाजी भी ना दो चार दस रन अगर बल्लेबाजी आएगी, इससे ज्यादा नहीं, तो ये भी आपको ज्यादा अच्छा पॉइंट्स नहीं देंगे, इसलिए इनको भी अपनी टीम में जगह आज के मैच में नहीं देनी चाहिए। वहीं बात करें अगर हम यहाँ पे हसन अली की, आखिरी के दस मैच में सोलह विकेट चटकाए, तो हसन अली फॉर्म में दो तीन विकेट सभी मैचों में या एक दो विकेट तो निकाल लेते हैं, पंद्रह विकेट ले चुके हैं मुल्तान के सामने, ये भी बढ़िया है। पच्चीस, पच्चीस मैच खेला Karachi के मैदान पे थर्टी सेवन, सैंतीस विकेट चटकाए। इस मैदान पे हसन अली का जो रिकॉर्ड है वो काफी ज्यादा जबरदस्त है और मुझे लगता है फिर से हसन अली बढ़िया गेंदबाजी करते नजर आएंगे, दो तीन विकेट आज के मैच में चटकाएंगे, तो हसन अली भी आपको बढ़िया पॉइंट्स देने वाले, इसलिए इनको भी हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। बाकी अगर हम यहाँ पे मीर हमजा की बात करें तो आखिरी के 10 मैच में 5 विकेट चटकाए, 10 मैच 5 विकेट, यानी जो इनकी करंट परफॉर्मेंस है वो भी बढ़िया चल रही, 1 2 या 3 विकेट सभी मैचों में मीर हमजा निकाल लेते हैं। 8 विकेट ले चुके मुल्तान सुल्तान के सामने, क्योंकि ज्यादा मैचेस नहीं खेले। बाकी Karachi के मैदान पे 5 मैच खेला, 5 विकेट चटकाए, मतलब इस मैदान पे उतनी अच्छी गेंदबाजी इनकी नहीं है, लेकिन फिर भी मुझे लगता है आज के मैच में मीर हमजा आपको बढ़िया गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे। बढ़िया गेंदबाजी करने का मतलब ये भी 2-3 विकेट आज के मैच में चटका सकते हैं। जब 2-3 विकेट चटकाएंगे तो बढ़िया पॉइंट्स देंगे, जब बढ़िया पॉइंट्स देंगे तो मीर हमजा को भी हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। बाकी जाहिद महमूद की बात करें, आखिरी के 10 मैच में 13 विकेट चटकाए, जो कि बहुत ज्यादा अच्छा तो नहीं है। 3 मैच खेला मुल्तान के सामने 4 विकेट चटकाए, मुल्तान के सामने भी बहुत अच्छी गेंदबाजी इन्होंने नहीं करी। 5 मैच खेला Karachi के मैदान पे 7 विकेट चटकाए, मतलब इस मैदान पे ठीक ठाक गेंदबाजी करी है, लेकिन मुझे लगता है जाहिद महमूद को आज के मैच में एक आधा विकेट मिलेगा, ज्यादा नहीं मिलेगा, थोड़ा सा महंगे भी साबित होंगे। तो I think Zahid Mahmood को अपनी टीम में जगह नहीं देनी चाहिए। ब्लेसिंग मुजरबानी की बात करें तो आखिरी के 10 मैच में 13 विकेट चटकाए, 10 मैच 13 विकेट, ये भी बहुत ज्यादा अच्छा नहीं है। Karachi के मैदान पे 2 मैच खेला, बस 1 विकेट चटकाए, तो मतलब इस मैदान पे भी कुछ खास गेंदबाजी इनकी नहीं है। और मुझे लगता है ब्लेसिंग मुजरबानी को फिर से एक आधा विकेट मिलेगा, ज्यादा नहीं मिलेगा, ज्यादा अच्छा पॉइंट्स नहीं दे पाएंगे, इसलिए इनको अपनी टीम में जगह नहीं देनी चाहिए। वहीं बात करें अगर हम यहाँ पे मोहम्मद रिजवान की, जो पिछले मैच में फ्लॉप हो गए। रिजवान की एक कहानी है, अगर एक मैच में फ्लॉप हो जाते हैं तो अगले मैच में रन बनाते हैं। पहले थोड़ा सा आंकड़े में बात कर लेते हैं, तो आखिरी के 10 मैच में 260 रन बनाए, 10 मैच 260 रन, 2 हाफ सेंचुरी। भैया रिजवान की परफॉर्मेंस तो बिल्कुल भी नहीं लग रही, यानी आखिरी के 10 मैच में ज्यादा कुछ नहीं कर पा रहे रिजवान। 410 रन बना चुके हैं Karachi के सामने, यानी Karachi के सामने आंकड़े रिजवान के अच्छे हैं। बाकी Karachi के मैदान पे 20 मैच खेला, नौ सौ छियानवे रन बनाए 11 हाफ सेंचुरी के साथ, यानी Karachi के मैदान पे जो मोहम्मद रिजवान है ना, इनकी जो परफॉर्मेंस होती है काफी ज्यादा खतरनाक होती है। हर दूसरे मैच में यानी मोहम्मद रिजवान की Karachi के मैदान पे हाफ सेंचुरी आती है। हसन अली, मीर हमजा, मोहम्मद नवाज के सामने थोड़ा फंसते जरूर है, लेकिन जिस तरह का बल्लेबाज है ना, जल्दी फंसता वसता नहीं है। और मुझे लगता है रिजवान 70 80 90 की पारी आज के मैच में खेलने वाले, सब 70 80 90 की पारी खेलेंगे, आपको पता है ना कमाल का पॉइंट देंगे। जब कमाल का पॉइंट देंगे तो इनको अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। जगह देने के साथ साथ है ना कैप्टन या वाइस कैप्टन करना चाहिए। किसको? मोहम्मद रिजवान को कर दिया इनको कैप्टन एंड वाइस कैप्टन, बहुत बढ़िया। अभी हम बात कर लेते हैं यहाँ पे डेविड मलान की, तो आखिरी के 10 मैच में दो सौ उनसठ रन बनाए 3 हाफ सेंचुरी के साथ। डेविड मलान का ऐसा ही या तो दो चार दस रन के अंदर निपट जाते हैं, नहीं तो फिर खेलते हैं तो बड़ी पारी खेलते हैं। एक सौ तिरालीस रन बना चुके हैं Karachi के सामने, जो कि बहुत ज्यादा अच्छा नहीं है। बाकी Karachi के मैदान पे 4 मैच खेला, अट्ठानबे रन बनाए एक हाफ सेंचुरी के साथ। एक हाफ सेंचुरी के अलावा बाकी तीनों मैचों में डेविड मलान यहाँ पे फ्लॉप रहे थे। Hasan Ali, Daniel Sams and Anwar Ali के सामने थोड़ा सा डेविड मलान फंसते भी है, लेकिन जिस तरह का बल्लेबाज है ना, मुझे लगता है ये फिर से आपको 40 से 50 के बीच में पारी खेल सकते हैं, या 30 35 40 50, मतलब 30 से 50 के बीच में रन बनाकर ठीक ठाक आपको पॉइंट्स देने वाले हैं। इसलिए डेविड मलान को भी ना हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। वहीं बात करें अगर हम यहाँ पे उस्मान खान की, तो आखिरी के 10 मैच में दो सौ निन्यानवे रन बनाए 2-3 हाफ सेंचुरी के साथ। तो जो करंट परफॉर्मेंस है उस्मान खान की काफी ज्यादा बढ़िया है। एक सौ अठासी रन बना चुके Karachi के सामने, जो कि बहुत ज्यादा अच्छा नहीं है, लेकिन Karachi के मैदान में बस एक मैच खेला, इक्यासी, इक्यासी रन की पारी खेली है। उस्मान खान का भी यही होता है, जब भी खेलते हैं लंबी पारी खेलते हैं, नहीं तो जल्दी निपट जाते हो। मुझे लगता है आज क्या होगा, आज उस्मान खान थोड़ा जल्दी शिकार बन जाएंगे, पांच दस पंद्रह बना के, यानी ओवरऑल बहुत अच्छा पॉइंट्स उस्मान खान आज आपको नहीं देंगे, इसलिए उस्मान खान को हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह नहीं देनी चाहिए। बात करें अगर हम यहाँ पे रीजा हेंड्रिक्स की, आखिरी के दस मैच में तीन सौ छियासी रन बनाए, दस मैच तीन सौ छियासी रन, चार हाफ सेंचुरी के साथ। तो रीजा हेंड्रिक्स की जो करंट परफॉर्मेंस है बहुत ही ज्यादा जबरदस्त है। जो पिछला मैच खेला था Karachi के सामने उसमें उन्यासी, उन्यासी की पारी खेली थी, जबरदस्त। और मुझे लगता है आज के मैच में उतनी लंबी पारी तो नहीं होगी, लेकिन पैंतीस चालीस पचास की या साठ की पारी ये भी खेलकर आपको बढ़िया पॉइंट्स देने वाले हैं। इसलिए रीजा हेंड्रिक्स को भी हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह देनी चाहिए, क्योंकि बढ़िया रन बनाएंगे तो बढ़िया पॉइंट्स भी हमें देंगे। इफ्तिखार अहमद की बात करें तो आखिरी के दस मैच में एक सौ इकतालीस रन बनाए, तीन विकेट निकाला, दस मैच एक सौ इकतालीस रन तीन विकेट, बहुत ज्यादा अच्छा तो नहीं दिख रहा है मेरे को। एक सौ बानवे रन बना चुके Karachi के सामने, तीन विकेट भी ले चुके हैं, ये भी बहुत ज्यादा अच्छा नहीं है इफ्तिखार का। इकतीस मैच खेला Karachi के मैदान पर चार सौ चार रन बनाया और सिर्फ चार विकेट निकाले, मतलब इस मैदान पे गेंदबाजी में ज्यादा कुछ कर नहीं पाते और बल्लेबाजी में भी बहुत ज्यादा अच्छे आंकड़े नहीं है इफ्तिखार अहमद के। हसन अली, अनवर अली एंड मीर हमजा के सामने थोड़ा सा बल्लेबाजी करते हुए फंसते भी हैं, लेकिन मुझे लगता है आज के मैच में ना जो इफ्तिखार है ये देंगे आपको ऑलराउंडर परफॉर्मेंस। ऑलराउंडर परफॉर्मेंस देने का मतलब है गेंदबाजी में आज एक दो विकेट निकाल सकते हैं, ये याद रखना। अगर एक दो विकेट निकालेंगे तो गेंदबाजी से पॉइंट्स, और बल्लेबाजी करते हुए मुझे लगता है पैंतीस चालीस या पचास की, चलो पचास हो ज्यादा हो जाएगा, लेकिन बीस पच्चीस पैंतीस की पारी खेलकर आपको बल्ले और गेंद दोनों जगह से अच्छा पॉइंट्स देने वाले हैं। इसलिए इफ्तिखार अहमद को अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। जगह देने के साथ साथ इनको कैप्टन या वाइस कैप्टन करना चाहिए। किसको? इफ्तिखार अहमद को। वहीं बात करें अगर हम यहाँ पे खुशदिल शाह की, आखिरी के दस मैच में अट्ठानवे अट्ठानवे रन बनाए, पांच विकेट निकाला, तो जो इनकी फॉर्म है बहुत ज्यादा अच्छी नहीं चल रही। Karachi के सामने एक सौ उनचास रन बना चुके, चार विकेट ले चुके, तो यहाँ पे भी कुछ खास आंकड़े नहीं है खुशदिल शाह के। अट्ठारह मैच खेला Karachi के मैदान पे, दो सौ दस रन बनाए, आठ या नौ विकेट निकाले, तो मतलब इस मैदान पे भी उतनी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं रहती किसी की। खुशदिल शाह की थोड़ा सा नीचे भी बल्लेबाजी करते, कभी कभी तो आती नहीं बल्लेबाजी, कभी दो चार दस बॉल मिलती है। मीर हमजा, हसन अली, मोहम्मद नवाज के सामने थोड़ा सा फंसते भी हैं। मुझे लगता है खुशदिल शाह गेंदबाजी करने आएंगे तो आज इनको विकेट भी नहीं मिलेगा, बल्लेबाजी में हो सकता है नंबर ना आए, आए तो पांच दस पंद्रह, इससे ज्यादा नहीं। तो ओवरऑल आपको ज्यादा अच्छा पॉइंट्स नहीं दे पाएंगे खुशदिल शाह, इसलिए इनको अपनी टीम में जगह नहीं देनी चाहिए। बात करें अगर मैं यहाँ पे ओसामा मीर की, तो आखिरी के दस मैच में सत्रह विकेट चटका है, जिसमें से पिछले मैच में ही छह विकेट निकाल लिया। तो अगर पिछले मैच में छह विकेट, उससे पहले नौ मैचों में ग्यारह विकेट, तो बहुत अच्छा नहीं है। पिछले मैच को हटा दिया जाए तो आठ विकेट ले चुके Karachi Kings के सामने। बाकी Karachi के मैदान पे चार मैच खेला, विकेट का खाता ना खुला, मतलब इस मैदान पे ओसामा मीर गेंदबाजी करते हुए थोड़ा सा स्ट्रगल करते हो। मुझे लगता है आज की भी मैच में स्ट्रगल ही करेंगे, एक आधा विकेट मिलेगा, बहुत ज्यादा उसामा मीर को विकेट नहीं मिलेगा, इसलिए इनको आज के मैच में अपनी टीम में जगह नहीं देनी चाहिए। बात करेगा हम यहाँ पे डेविड विली की, तो आखिरी के दस मैच में सतासी रन बनाए, पंद्रह विकेट निकाला। बल्लेबाजी तो छोड़ दो क्योंकि काफी नीचे करते हैं, लेकिन पंद्रह विकेट सभी मैचों में एक दो या तीन विकेट निकाल रहे हैं। Karachi के सामने तीन मैच खेला, तेरह रन बनाए, पांच विकेट निकाला, तो Karachi के सामने भी गेंदबाजी ठीक ठाक इन्होंने करी है। बाकी Karachi के मैदान पे सात मैच खेला, ग्यारह रन बनाए, आठ विकेट निकाला, तो ठीक ठाक है, हालांकि बहुत ज्यादा जबरदस्त भी नहीं है, लेकिन मुझे लगता है रन तो हटा दो, रन तो मुश्किल है, बल्लेबाजी आए आए तो चलेगा भी नहीं, लेकिन दो तीन विकेट डेविड विली आज के मैच में निकाल सकते हैं, क्योंकि न्यू बॉल से ये विकेट निकाल लेते हैं, थोड़ा सा इनकी बॉल स्विंग भी करती है, तो आज के मैच में डेविड विली आपको बढ़िया पॉइंट्स दे सकते हैं, इसलिए इनको अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। किसको? डेविड विली को। अब्बास अफरीदी की बात करें तो आखिरी के दस मैच में पंद्रह विकेट चटकाए, दस मैच पंद्रह विकेट, यानी ठीक ठाक गेंदबाजी ये भी कर रहे हैं, एक दो तीन विकेट सभी मैचों में ये भी निकाल लेते हैं। Karachi के सामने चार मैच खेला, सात विकेट चटकाए, तो Karachi के सामने इनके भी आंकड़े अच्छे हैं। बाकी National Stadium Karachi के मैदान पर पांच मैच खेला, तीन विकेट निकाले, तो इस मैदान पर अब्बास अफरीदी को भी उतने ज्यादा विकेट नहीं मिलते, और मुझे लगता है आज की भी मैच में अब्बास अफरीदी को एक आधा विकेट मिलेगा, ज्यादा विकेट नहीं मिलेगा, इसलिए अब्बास अफरीदी को भी आज के मैच में अपनी टीम में जगह नहीं देनी चाहिए। बाकी अगर हम यहाँ पे मोहम्मद अली की बात करें तो आखिरी के दस मैच में अट्ठारह विकेट चटकाए, दस मैच अट्ठारह विकेट, यानी जो इनकी करंट परफॉर्मेंस है जबरदस्त है। एक विकेट छोड़ो, सभी मैचों में दो तीन विकेट से कम लेते ही नहीं है। जो एक मैच खेला था Karachi के सामने उसमें भी तीन विकेट ढकेल दिया था। National Stadium Karachi पे पहली बार गेंदबाजी करेंगे, मुझे लगता है जिस तरह की फॉर्म में है ना, दो तीन विकेट फिर से आपको चटका कर देने वाले हैं, इसलिए इनको भी अपनी टीम में जगह दे। किसको? मोहम्मद अली को, क्योंकि ये देंगे आपको बढ़िया पॉइंट्स। वहीं दोस्तों अगर हम बात करें फैसल अकरम की, तो इन्होंने पीएसएल के बस एक मैच खेला, जो पिछला मैच खेला उसमें दो विकेट चटकाया। मुझे लगता है इस कारनामे को फिर से दोहराएंगे, फिर से एक दो या तीन विकेट लेके जाएंगे, तो फैसल अकरम भी आज के मैच में आपको ठीक ठाक पॉइंट्स दे सकते हैं, इसलिए इनको भी हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। तो भैया हमने यहाँ पे ना सभी प्लेयर्स के बारे में जान लिया। एक चीज, या तो फैसल अकरम खेलेंगे या फिर इनकी जगह पे आफ्ताब इब्राहिम, दोनों में से एक खेलेंगे। आफ्ताब इब्राहिम की बात करें तो दो मैच जो खेला उसमें तीन विकेट चटका है, तो ये भी अगर खेलेंगे तो ये भी एक दो विकेट चटका के आपको ठीक ठाक पॉइंट्स दे सकते हैं। तो चाहे फैसल अकरम खेले या फिर आफ्ताब इब्राहिम खेले, जो भी खेलता है उनको अपनी टीम में आप जगह दे। अभी हुआ कंप्लीट, अभी हमने सभी प्लेयर्स के बारे में जान लिया, कौन ज्यादा पॉइंट्स दे सकता है, कौन कम पॉइंट्स दे सकता है। तो उम्मीद है इस वीडियो से आपको काफी ज्यादा हेल्प मिलेगी फंटास्टिक क्रिकेट की टीम बनाने में। बाकी आप मेरी टीम का इंतजार कर रहे हो तो भैया इंतजार करो खत्म, क्योंकि ये रही मेरी टीम है। जो मैंने टीम बनाई है ना, बहुत ही एनालिसिस करने के बाद बनाई है। अगर आप इसके साथ जाओगे तो आपके विन करने के चांसेस काफी ज्यादा हाई रहने वाले हैं। बाकी मैंने बोला था ना आपको एक टिप्स दूंगा, तो टिप्स ये है, सभी लोग इस टीम के साथ जाएं, लेकिन एक दो या तीन प्लेयर ऊपर नीचे कर लें। कैसे, मैंने वीडियो में बताया ना, कौन ज्यादा पॉइंट्स देगा कौन कम पॉइंट्स देगा, तो इस बिहाफ पे एक दो प्लेयर ऊपर नीचे कर लें। उसके बाद क्या होगा, एक जादू होगा। जादू कुछ यूं होगा कि हम में आप में से कोई एक आता ग्रैंड लीग जीतेगा, बाहर का बंदा नहीं जीतेगा। ये मेरा वादा है आपसे। बस आपको करना क्या है, जो मैंने टिप्स बताई है इसको फॉलो जरूर करना है। बाकी आप सबको पता है ना, 22 मार्च से आईपीएल स्टार्ट हो रहा है, तो आईपीएल के सभी मैचों की ड्रीम इलेवन की एक नहीं, दो नहीं, तीन दिन ड्रीम इलेवन के विनिंग टीम चाहिए तो मेरा Telegram जरूर ज्वाइन करें, जिसकी लिंक मिल जाएगी आपको डिस्क्रिप्शन में। जो कमेंट बॉक्स में सबसे पहला कमेंट है वहां पर भी लिंक मिल जाएगी। अब सब इन फैंटेसी के नाम से भाई का Telegram है। आईपीएल के सभी मैचों की मैच स्टार्ट होने के आधे घंटे पहले आपको दो से तीन ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम चाहिए तो मेरा Telegram जरूर ज्वाइन करें। बाकी हम मिलते हैं अगली वीडियो में अगले मैच की pitch report, match preview and fantasy pick के साथ। तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.